उससे बड़ा झूठा कोई नहीं है, वो हर दूसरे दिन अपना बयान बदल देता है।
और सिविल लाइन के अंदर जहाँ पे बनाने के लिए ऊपर से ऑर्डर लेना पड़ता है, परमिशन लेनी पड़ती है एलजी हाउस से, बिना एलजी हाउस की परमिशन के बावन करोड़ रुपया लग गया शीश महल में।
कर्म ही प्रधान है, इस देश की नीति है और कर्म करना है तो फल मिलेगा, नहीं तो वही है जैसा है रहेगा।
कनॉट प्लेस के अंदर इस वक्त मौजूद हैं और यहाँ पे प्रधान जी हैं जो कि हमें मिले। उन्होंने धरातल की सच्चाई जो है दिल्ली सरकार की वो पोल खोलने की बात कर रहे हैं। हम उनके साथ जा रहे हैं, देखेंगे कि वो जो है वो क्या दिखाना चाह रहे हैं, बात कर लेते हैं। जी, क्या दिखाना चाह रहे हैं आप?
सड़क जो है 2010 में बनी थी मैम, ये देखो ये हाल है, अपना सीएम साहब का इलाका है ये, और ये पार्क जो है चार साल से बंद पड़ा हुआ है। ये चार जो पालिका बाजार के ऊपर पार्क है ये चार साल से बंद है और ये एनडीएमसी का अंडरटेकिंग है और सीएम साहब यहाँ के एमएलए हैं और इस पार्क के ऊपर आज चार साल से काम नहीं हुआ मैम, ये बंद पड़ा हुआ है ऐसे ही। और सड़कों का बुरा हाल है। ये 2010 में कॉमनवेल्थ गेम आया था तब इस ये बनी थी, उसके बाद से आज तक पाँच रुपये का यहाँ पे काम नहीं हुआ मैम। और नहीं नहीं, ये ये भी अभी बनी है, ये भी अभी मतलब आज दो तीन महीने पहले बनी है और बिल्कुल बेकार सड़क है, खंडर बनी हुई है, एक इंच की देखो आप वो डाल रखी है सीसी और सड़क का बुरा हाल है मैम।
वो आगे तो हुआ है, आगे तो ठीक किया।
मैं काशी का रहने वाला हूँ। प्रधानमंत्री कॉन्स्टिट्यूंसी जाके देखिए आप क्या हाल है वहाँ पर।
मैं मैंने जो मैंने जो दिखाना था दिखा दिया, मैंने जो दिखाना था दिखा दिया, मेरी आंखों के सामने है।
पीने का पानी नहीं आता वहाँ पर, लाइट बहुत परेशान करती है, गलियाँ सारी खराब हैं,
हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या।
अस्पतालों में दवाई नहीं है वहाँ पर।
This you see of the as a sport and this not my concern.
आप सिर्फ जो है अंधभक्त हैं, आप मोदी को बुरा नहीं कहना चाहते।
अगर मेरी कोई गलती है तो मैं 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 किसी का भक्त नहीं हूँ, मैं भी इस देश का एक निवासी हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, सिर्फ ये जानता हूँ। आओ एक गीत सुनाता हूँ आपको इसी बात पे।
मोदी से मोदी से बुरा प्राइम मिनिस्टर।
चलिए देखिए दिल्ली की सड़कों के हालात जो है यहाँ पे दिखा रही है जनता, जहाँ पे लगातार जो है दिल्ली के मुख्यमंत्री जो हैं अपनी उपलब्धियां गिनवाते हुए नहीं थकते हैं। वहाँ के हालात जो है यहाँ पे धरातल पे जो है वो जनता हमें दिखा रही है। तो क्या बात और क्या कहना चाहते हैं इन्हीं से जान लेते हैं। हाँ जी,
भाई साहब जी का भी एक मैसेज था जी, आप मैं ये कहना चाहता हूँ, हैरी सदा की प्री जहाँ मैं गीत वहाँ के गाता हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात बताता हूँ। मेरे दोस्त, मैं हिंदुस्तान का रहने वाला हूँ, मैं किसी पार्टी से लेन देन करने वाला नहीं हूँ। जो भ्रष्टाचारी होगा वो इन बातों को सुनेगा। अरे मेरे पास जो चीज़ मेरे सामने दिखाई दे रही है मैं तो वो दिखा रहा हूँ बस। इन्हीं शब्दों के साथ मेरी बहन जी का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
खुश हैं ARVIND KEJRIWAL के कामों से मुख्यमंत्री साहब के?
हम तो खुश हैं मैम।
ये कह रहे हैं हम खुश हैं, आप कैसे इनकार कर रहे हैं? वो खुश हैं ARVIND KEJRIWAL के कार्यों से।
किस बारे में? देखो ये अच्छी बात है, ये खुश है अपनी जगह, ये खुशी है।
हाँ हाँ, ये खुश हैं आपके साथ में।
उससे बड़ा झूठा कोई नहीं है, वो हर दूसरे दिन अपना बयान बदल देता है।
हाँ,
भाई मैं मानता हूँ उस बात के, मगर साधन देखो ना, साधन दिया KEJRIWAL आपको।
जिस लालू यादव वगैरह को चोर बोलता था उनके साथ गठबंधन करके बैठा है वो। हाँ, किया नहीं गठबंधन किया है? congress को बीजेपी की बी पार्टी बोलता है वो, पंजाब में उनको उनके साथ गठबंधन किया, लिया नहीं सपोर्ट, लिया ना सपोर्ट, लिया कि नहीं लिया सपोर्ट? अब ममता बनर्जी राहुल गांधी को जो पप्पू बताती है उसका वहाँ सपोर्ट नहीं लिया वेस्ट बंगाल में। भाई KEJRIWAL से बड़ा चोर कोई नहीं है दिल्ली में।
हाँ, क्या बात है, अब क्या कहेंगे बताइए?
हम तो कहेंगे मैं हमारे लिए सही है जनता।
इनके लिए सही है।
आप दिल्ली में एक झोपड़ी नहीं बना सकते और सिविल लाइन के अंदर जहाँ पे बनाने के लिए ऊपर से ऑर्डर लेना पड़ता है, परमिशन लेनी पड़ती है एलजी हाउस से। बिना एलजी हाउस की परमिशन के बावन करोड़ रुपया लग गया शीश महल में। अरे ये कहाँ से बन गया, कैसे बना है?
लाख रुपए के पर्दे मोदी जी के घर में नहीं है। हाँ, एक पर्दे की बात हो रही है भाई। वो प्रधानमंत्री हाउस बावन करोड़ का बना था, उस पर इतने ड्रामे कर दिए उन्होंने। वो नहीं, उसने नहीं बनाया, उसने अड़तालीस करोड़ रेनोवेशन करवाया है उसका, देखो ना।
क्या कहेंगे?
हम कुछ हम दिल्ली में नहीं आए हैं, घूमने आए हैं, तो यहाँ का माहौल जान के बहुत अच्छा लगा मेरे को, अच्छा लगा।
कैसा लग रहा है? आप, आप कहाँ से हैं?
हम जमशेदपुर से, टाटा, झारखंड से हैं।
झारखंड से हैं।
जी।
क्या मतलब यहाँ की सरकार को देख के कैसा लग रहा है?
अच्छा ही लग रहा है। चा-, हम चाचा से एकदम सहमत है, चाचा एकदम सही बात बोले हैं। चाचा जिंदाबाद रहेंगे।
हाँ, सही बोल रहे हैं, मतलब सरकार की पोल खोलनी चाहिए।
एकदम एकदम, जो, जो गलत है वो गलत रहेगा, जो सही है वो सही रहेगा। हम लोग भाई अपना कमाना अपना खाना है, कोई सरकार नहीं देती हमें पैसा, हमें अपने मेहनत से कमाना है।
लेकिन ये तो बोला जा रहा है कि मो-, मोदी जो है वो रोजगार नहीं दे रहे हैं।
और रोजगार नहीं दे, जिसको मिल रहा है वो कर रहा है, जिसको नहीं मिल रहा वो घूम रहा है।
नहीं, मो-, नहीं, नहीं, मोदी जी काहे रोजगार देगा भाई, काहे रोजगार देगा? मेहनत करो खाओ।
दो करोड़ रोजगार की बात किए थे मोदी।
दो करोड़ सरकारी नौकरी की बात किए थे, उसमें सरकारी लिखा था कहीं? सरकारी था बयान में। भाई जो ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस में बनाया, क्या ये मोदी जी के बच्चे ने आके बनाया है? ये भी लो-, लोगों ने बनाया है, इस पे भी रोजगार लगाई है। इतने सारे रोड बन रहे हैं, यमुना एक्सप्रेस पे ये सारे बन रहे हैं, इन पे भी वही लग रहे हैं। जो वो कौन सा फ्लाई, वो कौन सा वो बन रहा है एयरपोर्ट, जवाहर एयरपोर्ट, उस वो भी
बीकॉम करके रेडी चलाना जानते हो? बीकॉम करके आप
कह रहे हैं बीकॉम करके रेड़ी थोड़ी ना चलाएंगे।
बीकॉम करके रेडी,
बीकॉम मैं प्राइवेट को मैं करूंगा, मेरे चालीस परसेंट बना के चलानी पड़ेगी रेडी, क्यों नहीं चलानी पड़ेगी?
कितने जॉब मिले आप बता दोगे कितने?
हाँ
हिंदुस्तान में 90% बच्चा स्टूडेंट अभी पढ़ाई करते हैं, कर रहे हैं ना, कितने परसेंट बंदे को जॉब मिल गया सरकार?
बच्चों की है देश में नाइन्टी परसेंट पब्लिक नहीं भाई,
भाई दस ही परसेंट तुम मान ले भाई, दस बंदे, दस परसेंट बंदे सबको नहीं तो कुछ परसेंट को तो मिलना चाहिए यार।
तो सबको आईएएस बना दोगे, सबको सीए बना दोगे,
कितने जने के हमारे यहाँ दस बंदे खा रहा है, है ना बंदा, दस में से देख लो कोई ये कर रखा है, कोई बीए कर रखा है, कोई मैट्रिक कर रखा है, कोई इंटर कर रखा है।
मिलने से, भाषण देने से क्या मिल जाता है क्या? इस देश में कभी मिला है या मिलेगा या मिलेगा? कभी नहीं मिलेगा। कर्म सब कर रहे, कर्म आपने कर रहा है, इन्होंने जो बच्चे पढ़ रहे हैं उन्होंने भी कर्म किया, लेकिन मिलता कहाँ है? कहने के लिए जितना दुनिया भर के उपदेश देते हैं, भाषण दे दें, कुछ चाहे मोदी हो, KEJRIWAL हो, कोई या congress का rahulgandhi हो, कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं है।
का कर्म ही प्रधान है, इस देश की नीति है, और कर्म करना है तो फल मिलेगा, नहीं तो वही है जैसा है रहेगा। बताइए मैडम, आप क्वेश्चन कीजिए, मैं जवाब दूंगा।
अच्छा सवाल देखिए, एक सवाल जो है वो मैं यहाँ पे ये करती हूँ कि प्रधानमंत्री मोदी ने ये बोला कि अगर रोजगार नहीं है तो पकौड़े तल लीजिए।
अरे वो
अब इनका सवाल ये है कि बीकॉम करके पकौड़े तलेंगे क्या?
सुन तो लीजिए, मोदी जी का सवाल का जवाब दे रहा हूँ मैं। उन्होंने चाय बेची, उन्होंने चाय बेची।
आप देखने गए थे चाय बेचा है, आप देखने गए थे भाई साहब, आप क्या साथ, आप चाय, आप चाय
अब सुन तो यार, यार आप, आप बोलो, आप बोलो, आप बोलो, नहीं I will not, you, you can speak, I will not talk, you can, you can speak यार, you better know than me what I say for what, nothing is.
अरे यार एक एक करके, नहीं नहीं आप बोलिए, आप बोलिए पहले। हाँ हाँ बोलिए बोलिए, आप बोलिए।
Madam जो भी है, आपने कहा प्रश्न, मैंने कहा कि आप कोई भी प्रश्न कीजिए मैं उत्तर दूंगा, ठीक है। आपने कहा कि वो पकौड़े ये चाय, मैं यही कह रहा हूँ उनकी खासियत है, उन्होंने प-, च-, चाय वाला सबसे बड़ी बात क्या हुई थी सबसे पहले, आज से 9 साल पहले, 10वां साल जा रहा है, चाय वाला, चाय वाला, चाय वाला। तो वही अगर किसी को कहते हैं वो यही कहेंगे, चाय तलो बेचो, पकौड़े तलो, जो मर्जी करो करो, भारतवर्ष है, हम जो अब शुक्र है, अब मैं नहीं कह सकता इस, मैं ये नहीं कह सकता कि कल को कह दें कि आप ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, कैसे करो, हाँ करो जरूर, करो जरूर, हाँ आत्मनिर्भर।
करो जरूर, आत्मनिर्भर बनो। हाँ हाँ क्या कहेंगे?
जितना झूठा प्रधानमंत्री इस देश को अब मिला है, इससे पहले इतना झूठा प्रधानमंत्री कोई नहीं बना। इन्होंने अपने घोषणा पत्र में पांच छह चीज़ें कही थी। दो करोड़ रोजगार, स्मार्ट सिटी, ट्रेन के बारे में कहा था, पंद्रह पंद्रह लाख, एक वादा भी पूरा नहीं किया इन लोगों ने। और सिर्फ सिवाय झूठ बोलने के इसे और कोई काम नहीं, इसको और इसके प्रवक्ता को। शाम को टीवी बैठ जाते हैं, खामखा हिंदू मुसलमान पाकिस्तान, इसके अलावा कोई बात नहीं करते। जब कोई काम की बात आती है तो हिंदू मुसलमान कर देते हैं। इन लोगों को ध्यान
तो राम मंदिर तो दिया,
हिंदू मुसलमान रह नहीं रहे।
राम मंदिर तो बन रहा है मैडम, पहले राम
राम।
राम मंदिर भी तो दिया।
मंदिर का, राम मंदिर का मुद्दा आज से नहीं, 25 साल 30 साल आडवाणी के टाइम से, अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम से सबसे था। आज अब निर्माण हो रहा है, जब मंदिर मिलेगा ठीक है, 2 महीने बाद, 4 महीने बाद, 2 साल बाद, 6 साल बाद किसकी सरकार आती है, कहाँ रहती है, कोई नहीं जानता। जनता जानती है, जनता ही दिखाएगी सबको।
आप देख रहे हैं SAUGANDH TV, सौगंध वतन की।